Hello friends, welcome to my channel Om Namah Shivaya Har Har Mahadev. आज की वीडियो में आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ सोमवार व्रत पूजन सामग्री। सोमवार व्रत की पूजा करने के लिए हम इस तरह से शिव परिवार की एक फ़ोटो ले लेंगे। इसके अलावा हम एक पात्र लेंगे जिसमें हम भगवान शिव का अभिषेक करेंगे। यह पात्र आप स्टील का, तांबे का या फिर पीतल का ले सकते हैं। अब यदि आपके घर के मंदिर में शिवलिंग विराजमान है तो आप सोमवार व्रत में उनका पूजन अवश्य करिएगा। नहीं है तो आप मंदिर में जाकर के भगवान शिव का पूजन अवश्य करें, शिवलिंग का पूजन अवश्य करें। अब हमारे पास यहाँ पर नंदी महाराज भी हैं तो हम उनका भी पूजन करेंगे। फ्रेंड्स, सोमवार व्रत हो या फिर सोलह सोमवार का व्रत हो, आपको मंदिर जाकर पूजन तो अवश्य ही करना है। इसके अलावा आपको घर पर भी पूजन करना है। अब हमें भगवान शिव का अभिषेक करने के लिए चाहिए होता है शुद्ध जल। इसके अलावा हमें चाहिए होता है पंचामृत। मैंने यहाँ पर कच्चा दूध लिया है, आप पंचामृत भी ले सकते हैं। आप सोमवार व्रत की पूजा में भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक जरूर करें। इसके बाद हमने यहाँ पर मौली ली है। इसके बाद हमने भगवान भोलेनाथ की पूजा करने के लिए पीला चंदन लिया है और अक्षत लिए हैं। माता पार्वती की पूजा करने के लिए हमने यहाँ पर रोली ली है। तो आप माता पार्वती की पूजा रोली से करें और भगवान भोलेनाथ की पूजा पीले चंदन से करें, इस बात का आप ध्यान रखें। भोग के लिए हमने यहाँ पर मिठाई ली है, आप मिश्री का भी भोग लगा सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर भगवान भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए बेलपत्र लिए हैं। आपको जितने बेलपत्र मिल जाते हैं आप भगवान भोलेनाथ को अवश्य अर्पित करें। समी पत्र, धतूरा जो भी मिल जाते हैं आप आज की पूजा में अवश्य अर्पित करें। तो फ्रेंड्स, भोग में अर्पित करने के लिए हमने यहाँ पर मौसमी फल आम लिया है और केला लिया है। आप जो भी मौसमी फल भगवान भोलेनाथ को अर्पित करना चाहते हैं आप अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हमने भगवान भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए आग का पत्ता भी लिया है, आप आग के फूल भी ले सकते हैं अगर आपको मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, भगवान भोलेनाथ की आप सावन में प्रतिदिन पूजा कैसे करें उसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल दिया है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जा कर के चेक कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पर धूप बत्ती ली है भगवान भोलेनाथ की पूजा करने के लिए, माचिस ली है दीपक प्रज्वलित करने के लिए। साथ में हमने यहाँ पर भगवान भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए काले तिल लिए हैं, आप भस्म भी ले सकते हैं। आप भगवान भोलेनाथ को भस्म भी अर्पित करिएगा हो सके तो। यहाँ पर हमने भगवान भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए कुछ पुष्प लिए हैं। आपको जो भी पुष्प आसानी से मिल जाते हैं आप भगवान भोलेनाथ को अर्पित करें। हो सके तो सफेद पुष्प भगवान भोलेनाथ को अवश्य अर्पित करें। अब हमने यहाँ पर अंत में भगवान भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए दक्षिणा ली है। दक्षिणा आप अपनी श्रद्धा के अनुसार ले सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कमेंट में हर हर महादेव ओम नमः शिवाय अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।